नमस्कार किसान मित्रों, मैं हूं सतीश कुमार, आप देख रहे हैं एस टी आर खेती। मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं स्टीम बोरर यानी तना छेदक पर, क्योंकि इस समय तना छेदक काफ़ी लग रहा है और हमारी धान की फसल को काफ़ी नुकसान पहुंचा रहा है। तो मित्रों, इसको जानने से पहले यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक तो जानकारी पहुँच सके। तो मित्रों, आज जो हम बात कर रहे हैं वो तना छेदक की बात कर रहे हैं। यह कीट बहुत ही हमारी फसल को नुकसान पहुंचाता है। तना छेदक रोग में इसका पतंगा का आगे का भाग पीला होता है और इसके मादा पतंगा के पंखों पर दो काले निशान होते हैं, यानी दोनों पंखों पर एक काला निशान होता है और नर के पंखों पर नीचे की तरफ सात आठ बहुत छोटे छोटे निशान होते हैं जो हमें दिखाई जल्दी नहीं पड़ते हैं। यह पतंगा समूह में अंडे देती है, यानी मादा पतंगा जो है वो लगभग सौ से दो सौ समूह में अंडे दे सकती है और एक समूह में पचास से अस्सी अंडे देती है। तो इस प्रकार से ये हानि पहुंचाती है और अंडों से पाँच से छः दिन के अंदर इसका लार्वा जो है बाहर निकल कर आ जाता है और धान के ऊपरी भाग में गोभ से प्रवेश कर जाता है और तने को खाना प्रारंभ कर देता है। इसका प्यूपा 16 से 27 दिन तक काफ़ी नुकसान पहुंचाता है और अपना जीवन काल इसी में पूरा करता है, जो छः बार अपनी अवस्था बदलता है। इसी दौरान वो भोजन की तलाश में इसको, इसके तने को खाता रहता है और बाद में 15 से 20 दिन के बाद पुनः ये पतंगा अवस्था में हो जाता है। तो इस कीट द्वारा लार्वा अवस्था में कीट धान में पड़ा छन्न यानी ऊपर से प्रवेश करता है और तने के अंदर तनों, तने को खाना शुरुआत कर देता है। क्षतिग्रस्त पौधा सफ़ेद फिर पीला होकर सूख जाता है और जो डेड हार्ट कहलाता है। और जो पौधे सूखते नहीं हैं, केवल क्षतिग्रस्त अवस्था में ही पहुंच जाते हैं, उनको खींचने पर अंदर कीड़ा दिखाई देता है और पौधा बाद में सूख जाता है या मर जाता है। और कुछ पौधों की वृद्धि रुक जाती है, बालियां तो उसमें आ जाती हैं लेकिन उसमें दाने नहीं भरते हैं। तो इसके नियंत्रण के लिए यानी इसकी रोकथाम हम कैसे करें, तो इसके लिए जो है धान की फसल की कटाई जो हमको करनी चाहिए वो ज़मीन के बराबर से करनी चाहिए और जो पुआल बचता है वो उसको नष्ट कर देना चाहिए, यानी वो खेत से हटा करके नष्ट कर देना चाहिए या चारे में खिला देना चाहिए। रोग का कीट नाशक जो है इसके लिए हमें प्रयोग करना चाहिए, तो वो कौन-कौन से प्रयोग करने हैं वो भी हम आपको बता रहे हैं। तो बहुत से कीटनाशक हैं जिसमें से कुछ हम बता रहे हैं जो अधिकतर लाभ पहुंचाते हैं। तो जैसे क्यूनालफास पच्चीस सीसी ये डेढ़ लीटर प्रति हेक्टेयर की मात्रा के लिए पर्याप्त है। क्लोरोपाइरीफास ये बीस से पचास सीसी में आता है और ये एक सौ पच्चीस यानी एक लीटर की मात्रा एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त है। इसके अतिरिक्त दानेदार यदि आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कार्टाफ 18 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और फटेरा चार किलोग्राम प्रति एकड़, यानी चार तिया बारह, यानी बारह किलोग्राम एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त है। और कार्बोफ्यूरान का यदि आप इस्तेमाल करें तो 20 किलोग्राम आपको लेना है एक हेक्टेयर के लिए। इस प्रकार से हम इन दवाओं का में से किसी एक दवा का प्रयोग करके कीट पर नियंत्रण पा सकते हैं और हमारी फसल बच सकती है और हमें अच्छा लाभ हो सकता है। विशेष ध्यान देना यह है, जब हम इसका प्रयोग करें तो खेत से पानी निकाल देना चाहिए, केवल नमी होना चाहिए और पानी भरे होने पर दवाएँ अच्छे से काम नहीं करेंगी। तो अच्छा यही है कि खेत में जब हम दवा का प्रयोग करें तो पानी निकाल दें और निकालने के बाद यदि हम दानेदार का प्रयोग करते हैं तो सात से आठ घंटे के अंदर पुनः उसमें पानी भर देना चाहिए। और यदि हम छिड़काव वाली दवा को इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें जो है पानी हम दो तीन दिन के अंतर पर लगा दें। इस प्रकार से हम अच्छी तरह अपनी फसल की सुरक्षा कर सकते हैं और लाभ ले सकते हैं। तो मित्रों, यदि जानकारी आपको ये अच्छी लगी हो तो आप इसे शेयर करिए और चैनल सब्सक्राइब करिए और वीडियो लाइक करिए। नमस्कार, धन्यवाद मित्रों, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ।